राजिंदे नगर में एक दुखत घटना हुई जहां एक कोचिंग सेंटर की बेस्मन में पानी भरने से तीन बच्चों की मौत हो गई जैसे ही इस घटना का पता लगा मैं मौके पर पहुँची और जायजा लिया इस दुखत घटना को देखते हुए MCD कमिश्नर को मैंने एक लिटर लिखा जिसमें मिर्देश दिये कि दिली में जितने भी ऐसी कोचिंग सेंटर है जो अवे तरीके से चल रहे हैं जो जितने भी MCD के नियम और कानून हैं उनका उलंगन कर रहे हैं उन सब पर एक्शन लिया जाए दूसरा जो परसो घटना हुई उसके जितने भी जिम्मेदार ओफिसर्स हैं उन पर भी कारवाई की जाए कल ही MCD ने अपना एक्शन शुरू किया और राजिंदा नगर में एक सीलिंग ड्राइव चलाई जिसमें 13 कोचिंग इंस्टिट्यूट को सील कर दिया आज भी राजिंदा नगर में सीलिंग ड्राइव हुई जहां 6 कोचिंग इंस्टिट्यूट को सील किया गया साथ ही encroachment drive हुई आज मुखरजी नगर इलाके में भी ceiling drive हुई और साथ ही जो परसों की घटना हुई राजिंदर नगर में उसके जिम्नेदार officers जेई को terminate किया और assistant engineer को suspend कर दिया और आज परसों की घटना को देखते हुए एक emergency meeting बुलाई जिसमें MCD commissioner को बिलाए गया PWD के अधिकारी को बिलाए गया और दिल्ली जलबोट के अधिकारी को बिलाए गया और साफ मिर्देश दे दिये गए कि दिल्ली में चलने वाले जितने भी ऐसे aware coaching centers है जिनके पास MCD के जितने भी bylaws है उनकी permissions नहीं है जितने भी नियम कानून है उनको उलंगन कर रहे है उन सभी coaching centers पर action लिया जाए और किसी भी coaching center को बक्षा ना जाए और किसी भी प्रकार की जो लापरवाई है वो नहीं बरदाश की जाएगी दूसरा अगर कोई भी अधिकारी एसी घटना में जिम्मेदार पाया जाएगा उस पर भी सक्से सक्त कारवाई की जाएगी